लेबनान का हिजगुला लगतार इसराइल के भीतर घुस कर एक के बाद एक ड्रोन ओपरेशन कर रहा है और धीरे धीरे करके अब हिजगुला के पास इसराइली सेना के कई सम्वेदंशी धिकानों की जानकारी आगई है इसके अलावा इसराइल में कहां कौन सी कमांड है और कहां पर हत्यार बनाने वाली कम्पनियों के कार खाने हैं ये सब हिजगुला को पता है हिजबुला का कहना है कि कबजे वाले फिलिस्तीन में आईडियफ ने कहां पर एर डिफेंस सिस्टम तेनाद कर रखे हैं इसकी जानकारी उसके पास है पर अगर इस्राइल ने हिजबुला से युद्ध किया तो ये जंग इस्राइल को बहुत भारी पड़ जाएगी ये बात हम नहीं कह रहें बलकि इस्राइल नैशनल सेक्योरिटी स्टडीज यानि आइन एसेस ने की है आइन एसेस का कहना है कि अगर इस्राइल ने हिजबुला के साथ युद्ध लड़ा तो हिजबुला के बड़े पैमाने पर हवाई हमले इस्राइल को बेहद ही गंभी नुकसान पहुचा सकते हैं आइन एसेस का कहना है कि हिजबुला ने 8 अक्टूबर 2023 के बाद से 5000 से ज्यादा रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन इस्राइल की तरफ दागे हैं इसमें भारी तबाही मचाने वाले गोले, रॉकेट और डायरेक्ट फायर प्रोजेक्टाइल्स हैं हिजबुला ने इसराइल पर एंटी-टैंक गाइड़ेड मिसाइल से भी हमला किया है हिजबुला के इन हमलों में 29 इसराइलियों की मौत हुई है और इंफ्रस्ट्रक्चर को गंभी रूप से नुकसान भी हुआ है हाला कि INSS का कहना है कि हिजगुल्ला के हमलों का ज्यादा तरसर सेटिलमेंट्स और प्रमुक शेर कीरियच शमोना पर पड़ेगा जहां पर युद का खत्रा मन्रा रहा है और इस इलाके में इसराइल के 28 सेटिलमेंट्स और कीरियच शमोना आते हैं हाला कि यहां से नागरे का अबादी को पहले ही निकाल दिया गया है लेकिन हिजगुला के हमलों की वज़ा से सेटलर्स इन इन इलाकों में अभी तक वापस नहीं लौट पाए हैं आएनसेज ने अपनी रिपोर्ट में ये भी कहा कि हिजगुला 2006 के युद के बाद से इसराइल के लिए प्रमुक्षेन ने खत्रा बन गया है अब हिजगुला के पास देड़लाक से ज्यादा मिसाइलें रॉकेट्स और अन्य घाता खत्यार है हिजगुला के पास मीडियम और लंबी दूरी की गाइड़ेड मिसाइले जिनमें क्रूज, बलेस्टिक और एडवांस कोस्टल एंटी शिप मिसाइले भी हैं इसके अलावा हिजगुला के पास हजारों ड्रोन्स और 80GM हैं यही नहीं हिजगुला के पास एडवांस साइबर सिस्टम है जिसे सैन ने हत्यारों के साथ जोड़ने पर नागरिक ठिकानों और सैन ने टार्गेट्स पर भारी तबाही मचाई जा सकती है और अगर यह जंग एक महीने तक कुछी तो इस से इसराइल को गंभी नुकसान हो सकता है वहीं इसराइल की बात की जाए तो आईडिएफ के एर डिफेंस सिस्टम एक दिन में हजारों हवाई हमलों का सामना कर सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि आईर डिफेंस सिस्टम सभी हमलों को इंटरसेट कर पाएं ऐसे हालातों में इसराइल के पास एर डिफेंस सिस्टम की कमी बढ़ जाएगी और इसके अलावा इसराइल के उपर इरान, सीरिया, इराग और यमन से भी हवाई हमले हो सकते हैं और इस स्थिती में इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम फेल हो सकता है झाल है